आज मैं आपको जिस तरीके से fish curry बनाना बताऊंगी ना, यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से fish curry आप जिनको भी बनाकर खिला देंगे हर कोई आपका फ़ैन हो जाएगा, क्योंकि मैंने एकदम अलग डिफरेंट तरीके से इस fish curry को बनाया है। जितना सिंपल इसे बनाना है, खाने में ये उससे ज़्यादा डिलीशियस लगता है। तो फ्रेंड्स वीडियो फुल वॉच करिएगा, स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा।
तो हेलो my lovely friends, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल APNA KITCHEN में। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलकर बनाते हैं इस मजेदार से रेसिपी को।
तो इस सुपर डिलीशियस Fish curry को बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, करी के लिए मसाला रेडी करेंगे। इसके लिए एक बाउल में ऐड करेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। अब इसमें दो टेबल स्पून पानी डालेंगे और इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे चम्मच के से अच्छे से मसालों को एक से डेढ़ मिनट तक मिला लीजिएगा, जिससे कि मसाले अच्छे से पानी के साथ घुल मिल जाएं। तो इस तरीके से इन ड्राई मसालों को ऐसे मिक्स करके 10 मिनट तक हम रेस्ट के लिए रखेंगे। ऐसा करने से मसाले बहुत ही अच्छे से फूल जाते हैं, जिससे कि करी में बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। इधर मैंने 500 ग्राम कातला Fish लिया है। Fish में मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून नमक मिलाकर 10 मिनट तक मैरिनेशन के लिए रख दिया था। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। अब एक कढ़ाई में ऐड करेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच तेल और तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है क्योंकि Fish curry सरसों के तेल में ही बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होती है। लेकिन अगर आपको सरसों का तेल ना पसंद हो तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल गर्म होने पर इसमें मैंने मैरिनेट किए हुए Fish के पीसेज ऐड कर दिए हैं, एक बार में जितना आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे दो मिनट एक साइड सिकने देंगे। उसके बाद इस तरीके से एक एक कर कर इसका साइड चेंज करेंगे। तो इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, Fish को मैंने दोनों साइड से पलट करके फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही प्यारा आया है, यानी कि इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इस Fish को हमें ना इतना ही फ्राई करना है, इसे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। तो ऐसे एक एक कर कर केयरफुली सारे Fish के पीसेज निकाल लेंगे। तो यहाँ पे एक बैच Fish हमारी फ्राई हो गई है, अभी इसे साइड में रखते हैं। इसी तरीके से बाकी का जो बचा हुआ Fish है इसे भी फ्राई कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया, मैंने इस रेसिपी में 500 ग्राम कातला Fish का इस्तेमाल किया है, लेकिन इसके जगह पर आप कोई भी Fish ले सकते हैं, जैसे पापलेट, सुरमई या फिर रोहू Fish, या फिर जो Fish आप खाना पसंद करते हो वो ले लीजिएगा। और Fish आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, बातों बातों में ही दूसरी बैच Fish भी हमारी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई है, ये देखिए। तो चलिए अभी Fish को साइड में रखते हैं। अब इसी बचे हुए तेल में डाल देंगे हाफ टी स्पून कलौंजी यानी कि मंगरेला और हाफ टी स्पून जीरा। इन दोनों का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ दस से बारह छिली हुई लहसुन की कलियाँ। तो मैं इस तरीके से देखिए लहसुन को साबुत ही रख रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से गल जाता है जब ये फ्राई हो जाता है तो। लेकिन आप चाहें तो अगर आप ऐसे नहीं डालना चाहते हैं तो लहसुन को कूट करके भी डाल सकते हैं। फिर इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून कूटा हुआ अदरक और तीन से चार हरी मिर्च को मैंने एकदम बारीक टुकड़ों में काट कर लिया है। अब इन सभी को तीन से चार मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर ऐसे बार बार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे।
ऐसा करने से हरी मिर्च, अदरक, लहसुन सारी चीज़ों का कच्चा फ्लेवर निकल जाएगा। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए मुझे इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते हुए। अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो इस रेसिपी में प्याज को डार्क नहीं करना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज का कलर हमारा देखिए हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक टुकड़ों में काट कर लिया है। साथ ही में डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और इस टाइम नमक डाल देने से क्या होता है, प्याज टमाटर फटाफट से हमारे गल कर एकदम सॉफ्ट भी हो जाएँगे। तो Fish को मैरिनेट करते समय हमने हल्दी और नमक लगा दिया था, तो यहाँ पे ना नमक ग्रेवी के स्वाद के हिसाब से डालिएगा। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक भूनेंगे। तो इसे भूनते समय बीच बीच में ऐसे ढक्कन हटाकर चलाते रहिएगा, मिक्स करते रहिएगा, जिससे कि ये चारों तरफ अच्छे से भुने और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो ऐसे बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए इसे भूनेंगे और फिर से ढक देंगे। तो दो मिनट हो गए मुझे इसे ढक करके भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज, टमाटर, लहसुन सारी चीज़ें गलकर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो नमक डालने से ना यही होता है, बहुत ही अच्छे से ये सारी चीज़ें गल जाते हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाला पेस्ट। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मसालों को हमने पहले ही बनाकर रख दिया था, इसलिए मसाले बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं, बिल्कुल जैसे लग रहा है कि मसाले सिलबट्टे पर पीसे हुए हैं, है ना। तो अब सारे मसालों को ऐड कर लेंगे और बाउल में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे, इन मसालों को वेस्ट नहीं करेंगे। अब मसालों को भी इन सभी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसालों को ढक करके 10 से 12 मिनट तक भूनेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जितने बढ़िया से आप मसालों को भूनेंगे उतना ही ज़्यादा डिलीशियस करी का टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे अभी मसालों को भूनते हुए मुझे तीन से चार मिनट हुए हैं। मसाले तो अच्छे से भुन गए हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ थोड़े से मसाले और अच्छे से भुने, क्योंकि मसालों को हमें दस से बारह मिनट तक भुनना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है ताकि मसाले और भी अच्छे से भुने और जले नहीं। तो पानी डालने के बाद इसे एक बार और अच्छे से ऐसे मिला लेंगे ताकि मसाले चारों तरफ से अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसे ढक देते हैं। तो टोटल मसालों को हमें लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक भुनना है। तो यहाँ पे 10 से 12 मिनट हो गए मुझे मसालों को लो फ्लेम पर भूनते हुए और ये देखिए फ्रेंड्स, वाह, मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं और इसमें से इस टाइम बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो यही इसका साइन है, मतलब जब मसाले अच्छे से भुन जाते हैं ना, तो जब ढक्कन हटाएँगे तो मसालों से एक अलग ही खुशबू आने लगती है। तो समझ जाइए मसाले हमारे खूब अच्छे से पक गए हैं, यानी कि मसालों का जो कच्चा फ्लेवर है पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लहसुन हल्के फुल्के दिख रहे थे तो मैंने स्पैचुला से दबाकर उसे मैश कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप ग्रेवी के लिए पानी। तो मैं यहाँ पे एक कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप अपने हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं जितना आपको ग्रेवी रखना हो, कम या ज़्यादा।
अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम हाई करके ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए फ़िश के पीसेस जिसको हमने फ्राई कर कर साइड में रखा था। तो ऐसे एक एक कर कर सारे फ़िश के पीसेस अरेंज कर देंगे। अब चलिए इसको और थोड़ा सा फ्लेवरफुल बनाते हैं, इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस। तो नींबू को मैंने काट करके इसका बीज हटा लिया, फिर मैं देखिए इस तरीके से इसका पूरा रस निचोड़ ले रही हूँ। नींबू का रस डालने से इस fish curry में चटपटा फ्लेवर तो आता ही है, साथ ही में नींबू का जो टेस्ट है ना, इस fish curry को अलग ही लेवल पर ले जाता है। बहुत अमेजिंग टेस्ट वाली fish curry बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स। तो इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। ये रेसिपी आपको और आपकी फैमिली को इतना पसंद आएगी कि सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे और हर बार आप fish curry ऐसे ही बनाएंगे। तो मैंने नींबू के रस को अच्छे से इसमें मिला दिया। अब हम इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकने देंगे।
फ्रेंड्स, एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इसे मीडियम फ्लेम पर ढक करके पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, वाह, लुक एट दिस फ्रेंड्स, हमारी सुपर डुपर डिलीशियस चटपटी चटकारेदार fish curry बन के रेडी है एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। तो अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर हल्के हाथों से मिला देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर कर इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी चटपटी चटकारेदार fish curry एकदम अलग डिफरेंट तरीके से, यानी कि नए तरीके से नए टेस्ट में। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है। तो रोज़ रोज़ मतलब हर बार, रोज़ रोज़ नहीं, हर बार वही fish curry खाकर बोर हो गए हैं। तो इस बार इस नए तरीके से बनाकर देखना फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आएगी, क्योंकि हर बार एक ही टेस्ट वाली fish curry या फिर कोई भी खाना अच्छा नहीं लगता है। तो थोड़ा अलग डिफरेंट ट्राई ज़रूर करना चाहिए। तो एक बार इस तरीके से fish curry बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।